नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल टेक्निकल बेद भाई में तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कहीं आपका जीमेल एकाउंट एक से अधिक फोन में या डेक्स्टॉप पे लॉगिन तो नहीं है और आपको पता नहीं है इसी में सिर्फ जो हमारा जीमेल एकाउंट लॉगिन है या किसी और भी फोन में लॉगिन है हमारे अलामा भी तो कोई और जेकर लॉगिन तो नहीं है तो आईए वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने फोन की शेटिंग ओपन कर लेना है शेटिंग क्लिक करने के बाद आपको कि यहां पे इस तरह से स्क्रोलल करेंगे तो यहां पर दिख जाएगा यह योर्डवाईस यहां Pak आपने शाइन की आपको इस पे किसी पे भी क्लिक कर देना है जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारी डिटेल आ जाएंगी जो जो डिवाइस में आपने लॉग इन कर रहा है तो यहाँ देखिए जैसे जो में Redmi Note 7 Pro है इस पे मैंने लॉग इन किया हुआ है करेंट में यह चल ला है जिस फोन पे है दूसरा यहाँ पे और विखा रहे हैं कि जो में Redmi Note 7 Pro है यह जो कि 15 अप्टूबर 2022 को मैंने लॉग इन किया था इनेक्ट्व है 180 दिन से तो यह मेरे यूज में नहीं है मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ क्लिक करनेके बाद आपको यहाँ पे शाइन आउट का ओप्शन आएगा आपको शाइन आट पे सिंप्ली क्लिक कर दे ना है यहाँ Cancel Sign Out तो आपको Sign Out हो जाना है यह पे उसके बाद OK पे... क्लिक कर देनाँ यह देखिये अब यह जो डिवास था वो Attalition अगया कि हमने इस वाले डिवाइस से सावन उट हो और कुरंट में यह वाला फोन है जिसंपे मैं अभी क्यूच कर रहा हूं तो इसको में shirt out नहीं करना है की यह तो इसी फोन में और अपका दिखार भी रहे है कि इस डिवाइस में आपका जो कुछ इस तरह से यहां देखे एक और भी धिखार रहे हैं कि है तो यह मेरे पास टैबलेट है यह में जानता हूँ बट्र आपको यहां पर ऐप ऐसा कोई डिवाईस धिक क्लिक कर देना है तो आई होप आज इसका आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें लाइक करें कोई क्वेरी हो तो कमेंट करें और चैनल पर विजिट पहली बार करें तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें जरूर आपका सब्सक्राइब करने से कुछ जाता नहीं बट हमें मोटिवेशन मिल जाती है ताकि हम आपके लिए और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियों बनाते रहें मिलते हैं नेक्ट वीडियों में तब तक के लिए धन्यवाद